Hello everyone, welcome back to aroundsatya। क्या हाल चाल, सब बढ़िया। चलिए तो आ गया हूँ एक बार मैं फिर से आप सभी के लिए लेके हाई स्कूल पोइट्री का next poem the dust of snow, जिसको कंपोज किया है Robert Frost ने। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे इस पोएम का Hindi Explanation और सेंट्रल आइडिया। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं। Dustofsnow Robert Frost ने इसको लिखा है। डस्ट मीन्स होता है धूल या धूल के छोटे छोटे कण, ऑफ यानी काकी के, ये प्रपोजिशन है। स्नो का मतलब होता है बर्फ, यानी यहाँ पे dustofsnow का मतलब है बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े। ठीक, अब देखते हैं। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. अब यहां पे जो कवि हैं वो कह रहे हैं the way, वे का मतलब ऐसे रास्ता होता है, लेकिन यहां पे the way का मतलब है जिस तरह से, अ क्रो यानी एक कौवे ने, सुक का मतलब हिलाया, डाउन नीचे, ऑन मी मुझ पर, सुक डाउन ऑन मी मतलब मुझ पे हिला करके नीचे गिराया। क्या गिराया? The dust यानी धूल, ऑफ स्नो यानी बर्फ, यानी बर्फ के धूल या बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े। फ्रॉम, फ्रॉम मीन्स होता है से या द्वारा, जब कोई चीज कहीं से अलग होती है तो वहां पे फ्रॉम यूज करते हैं। From a hemlock tree, tree means होता है पेड़। अब यहाँ पे जो हेमलॉक लिखा है ये एक प्रकार का सफेद फूलों वाला एक जहरीला पौधा होता है जिसको इंडिया में धतूरा कहते हैं। ठीक, तो ये तो हो गई इसकी हिंदी। आइए अब समझते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। एक्चुअल में बात यह है, देखिए यहां पे इस कविता में पढ़ने के बाद ये क्लियर नहीं हो रहा है कि कवि जो हैं वो धतूरे के पेड़ के नीचे बैठे हैं कि खड़े हैं, पता नहीं चल रहा है। लेकिन जब हम इस कविता को पढ़ेंगे तो एक्सप्लेन करेंगे तो हम ये जानेंगे कि कवि कहाँ पे है। वैसे ये ज्यादा मायने नहीं रखता है कि कवि कहाँ खड़ा है कि बैठा है, बट मायने ये रखता है कि वो कहना क्या चाहता है। ठीक, तो हम मान लेते हैं कि बैठे थे। ठीक है, तो एक बार जो कवि हैं बहुत उदास थे, बहुत हैरान थे, बहुत परेशान थे, अपनी जिंदगी से एकदम उबे थे, थक गए थे, निराश हो गए थे। तो जाके धतूरा के पेड़ के नीचे बैठे थे, वहां पे बैठ गए। अब जब वो बैठे थे तो वहीं वहां पे ना वो धतूरे के पेड़ पे कौआ था। अब उस कौए ने क्या किया, मार पंख फड़फड़ा के पूरा जो बर्फ था उनके ऊपर गिरा दिया। अब जो थे Robert Frost, कहे ये कौआ क्या कर रहा है हमारे ऊपर, जो है इस बर्फ का छोटा सा टुकड़ा कहाँ गिरा रहा है। तो उन्हें कुछ बात जो है समझ में आती है, और उन्हें कौन सी बात समझ में आती है वो अगला स्टेंजा में जानेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। देखिए, लिखा है हैज गिवन, हैज गिवन यानी दे दिया, my heart मेरे हृदय को। हार्ट ये वाला हार्ट नहीं, देखिए हार्ट मीन्स हृदय होता है और हार्ट मीन्स दिल भी होता है। तो दिल का मतलब यहाँ पे क्या है, मन से, मतलब मेरे मन को। और चेंज, चेंज का मतलब क्या होता है, बदलाव। ऑफ यानी का की के, मूड का मतलब होता है मनोदशा या मन की स्थिति। देखा आपने, अभी अब हार्ट का देख रहे हैं तो क्या लग रहा है, दिल, लेकिन ये जो हार्ट है ना उसका मन से मतलब है। मूड हार्ट में नहीं होता है, हार्ट में ब्लड पंप होता है, ठीक है, लप डप, आपका जो दिल है धक धक करता है। तो यहाँ पे मूड का मतलब क्या होता है, मन से, दिमाग से, मूड माइंड, मूड माइंड। तो अब वो कहते हैं ना, उसने मेरे मन को एक बदलाव दिया, मेरा मन जो है वो बदल गया। एंड और सेव्ड यानी बचाया, सम पार्ट कुछ हिस्सा, पार्ट का मतलब क्या होता है, कुछ हिस्सा, ऑफ अ डे दिन का, I had rude, आई यानी मैंने, हैड रूड, रूड का मतलब यह R U E D, rued का मतलब क्या होता है यहाँ पे रिग्रेट, रिग्रेट का मतलब होता है पछतावा। यानी यहाँ पे जो कवि हैं वो कह रहे हैं कि मैं जो है एक हेमलॉक ट्री के नीचे बैठा था और एक जो कौवा आया और उसने क्या किया, हमारे ऊपर बर्फ एकदम झरझरा के गिरा दिया, एकदम उसका धूल सब हमारे ऊपर गिरा दिया। तो अब कवि कहते हैं जैसे ही उसने मेरे ऊपर बर्फ का टुकड़ा गिराया मेरा मन परिवर्तित हो गया और जो मैंने आधा दिन अपना बिता दिया था पछतावा में, रिग्रेट में, वो आधा बचा हुआ दिन मेरा बच गया। मैं, मेरे अंदर एक आशा आ गई कि मैं अब बचा हुआ आधा दिन भी अच्छे से जी पाऊंगा। अब देखिए यहां पे कवि क्या कहना चाह रहे हैं। जिस तरीके से उस हेमलॉक के पेड़ से जो कौवा है ना वो बर्फ गिराता है नीचे इनके ऊपर, ठीक वैसे ही जो कवि हैं उनके दिमाग में जो निराशा है, जो जीवन न जीने की मतलब एक बात है उनके मन में, वो भी झड़ जाता है, मतलब वो भी नीचे गिर जाता है। निराशा उनका ना, जैसे कौवा बर्फ को नीचे गिराता है, बर्फ के टुकड़ा को, वैसे जो कवि हैं वो अपने निराशा को, अपने मन में जो दुख है, चिंता, परेशानी, उसको नीचे झाड़ देते हैं, एकदम झकझोर के ऐसे एकदम हिला देते हैं। फिर कहते हैं वाह, ये जो कौवा है हमारे लिए तो बड़ा मददगार साबित हुआ। अब उनके मन में एक आशा आता है, निराशा भाग जाता है, आशा आता है, उम्मीद आता है कि अब बची हुई जो जिंदगी है बहुत अच्छे से जीऊंगा और मुझे कोई परेशानी, कोई तकलीफ नहीं होने वाली है। Thank you कौवा महाराज जो आपने हमारे ऊपर बर्फ गिराया। ऐसा कभी सोचे होंगे उस वक्त, ये तो हमारा विचार है जो हम यहाँ पे कह दिए हैं, ठीक। तो ये था इसका सिंपल सा एक्सप्लेनेशन, I hope कि आपको समझ में आया होगा। चलिए अब जानते हैं इसका सेंट्रल आइडिया। तो ये है इसका सेंट्रल आइडिया। आइए जानते हैं सेंट्रल आइडिया क्या होता है। सेंट्रल मीन्स क्या होता है? सेंट्रल ना केंद्र से, सेंटर से बना है, जिसका मतलब होता है केंद्र, और सेंटर का मतलब केंद्रीय, आइडिया का मतलब क्या होता है? विचार। तो ऐसे कहें केंद्रीय विचार या मुख्य विचार, एक मेन थीम या एक मेन विचार या एक मेन मुद्दा जिसके चारों तरफ ना पूरी बात घूमती रहती है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका सेंट्रल आइडिया को। तो यहां पे लिखा है the poem dust of snow is composed by Robert Frost. यानी ये जो कविता है ना Robert Frost जी के द्वारा कंपोज किया गया, मतलब इसको लिखा गया है।
The poet says that, कवि कहता है कि स्मॉल थिंग्स यानी छोटी छोटी चीजें कैन ब्रिंग ला सकती हैं बिग चेंजेस, बड़े बदलाव। अब यहाँ पे जो कवि जी है ना, कह रहे हैं कि छोटी छोटी जो चीजें एक बड़ा सा बदलाव लेके आते हैं। कौआ छोटा है, धूल के सॉरी जो स्नो के जो छोटे छोटे कण है ना वो भी छोटे, बदलाव लाते कि नहीं लाते हैं। The crow यानी कौआ एंड हेमलॉक ट्री और धतूरे का पेड़ are some bad signs. Some bad signs मतलब कुछ खराब साइंस होते हैं। साइंस का मतलब क्या होता है, चिन्ह या सूचक, ठीक है। दैट यानी जो कि नॉर्मली आमतौर पर मेक द पीपल बिलीव यानी लोग यकीन, मेक द पीपल बिलीव का मतलब क्या था, लोग यकीन कर लेते हैं दैट की समथिंग यानी कुछ रॉन्ग यानी गलत is going to happen, going to happen मतलब होने वाला है, घटित होने वाला है, ठीक है। यानी जो हेमलॉक ट्री है मतलब धतूरा और जो कौआ होता है ना, इनको अपशकुन माना जाता है। आपको भी पता होगा गांव में जब कौआ बोलता है तो लोग कहते हैं कौआ बोला तो मामा आगे लगता है कोई कोई दिक्कत हो गया है, कोई मर मुरा गया है कहीं पे। तो कौए को और हेमलॉक ट्री को ना बैड साइंस माना, अपशकुन माना जाता है। कहीं पे कौआ अगर मर गया तो बर्ड साइन बर्ड साइन, कुछ अपशकुन होने वाला, लोग ऐसे चिल्लाता है, ठीक है। देखिए आगे, फिर आगे वो देखिए आगे सेंट्रल आइडिया में है the crow shook the hemlock tree, यानी जो कौआ है वो हेमलॉक ट्री को हिलाता है। And snow particles, snow particles का मतलब क्या है, बर्फ के वो छोटे छोटे टुकड़े। पार्टिकल्स देखो ये पार्ट से बना है, पार्ट इकल्स लिखा है, पार्ट में क्या आता है टुकड़ा किसी का, और पार्टिकल्स का मतलब छोटे छोटे टुकड़े। फेल ऑन गिर पड़ते हैं द पोएट यानी कवि पर, यानी जो कौआ है वो हेमलॉक ट्री को हिलाता है और बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े कवि के ऊपर गिर जाते हैं, ठीक। हिज मूड, हिज मूड मतलब कवि का मूड, मूड मतलब मनोदशा, अपलिफ्ट्स उठता है सडनली अचानक, यानी कवि का जो मनोदशा है ना उठता है। मनोदशा उठते देखिए कैसे उठता है, हैं? मनोदशा उठता का मतलब है मनोदशा परिवर्तित हो जाता है, उनका मन बदल जाता है, समझे। थ्रू दिस पोएम, अब इस कविता के द्वारा वी यानी हम, वी यानी हम, हम क्या गेट प्राप्त करते हैं, अब मैसेज एक संदेश दैट की वी शुड हमें चाहिए, होप मीन्स उम्मीद आशा, फॉर द बेस्ट अच्छाई के लिए, अच्छे के लिए, सर्वश्रेष्ठ के लिए, इवन यहां तक कि इन में वर्स्ट में सबसे खराब ऑफ सिचुएशंस परिस्थितियां, स्थितियां, ठीक है। तो इस कविता से हम क्या मैसेज गेट करते हैं कि खराब से खराब, यहां तक कि खराब से खराब सिचुएशन में भी हमें अच्छाई की उम्मीद करनी चाहिए, हमें अच्छाई देखना चाहिए। अब यहां पे जो कवि है, देखिए कौआ और धतूरा, उन दोनों को देख के उनके मन में लगा कि कुछ बुरा हमारे लाइफ में होने वाला है।
लेकिन उस खराब सिचुएशन में भी जैसे ही वो बर्फ गिराता है कवि के ऊपर कौआ, तो कवि ये भी तो सोच सकते थे कि ये जो कौआ है हमारे ऊपर अपशकुन गिरा रहा है, अब हमारा खेल ये खत्म हो जाएगा। लेकिन नहीं, वो इसको थोड़ा एक पॉजिटिवली लेते हैं, एक पॉजिटिव तरीके से लेते हैं। कहते हैं जब ये कौआ बर्फ का टुकड़ा हमारे ऊपर गिरा सकता है तो हम अपना निराशा नीचे काहे नहीं गिरा सकते। तो उस निराशा को नीचे गिरा देते हैं और सकारात्मक रहते हैं, पॉजिटिव सोचते हैं। और एक मतलब कहने का मतलब है आधा दिन तो यूं ही जाया गंवा दिया एकदम टेंशन में, बाकी आधा जीवन एकदम अच्छा से बिताएंगे, ठीक। तो ये पूरे का पूरा जो कविता है dustofsnow, हम सबको ये मैसेज देता है कि हमें कभी भी निराश नहीं होना चाहिए, हमें कभी भी हताश नहीं होना चाहिए। कितनी भी विपरीत परिस्थिति क्यों ना आ जाए, हमें उसमें कहीं ना कहीं कुछ सकारात्मक, कुछ पॉजिटिव, कुछ अच्छा ढूंढ ही लेना चाहिए, ठीक। तो ये था सेंट्रल आइडिया और Hindi explanation of the poem dustofsnow, जिसको लिखा था, कंपोज किया था Robert Frost ने। तो आपको ये सेंट्रल आइडिया और हमारा Hindi Explanation कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.